नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में बिना किसी एडवर्टीजमेंट के पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या whatsapp कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूअर्स का बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से। uppsc ro aro 2022-23 की वैकेंसी के लिए यहाँ पर, अ, पेड ग्रुप का मॉड्यूल यहाँ पे शुरू होता है। अ, हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करके आप डेली मॉड्यूल से पढ़ सकते हैं। जैसा कि प्रॉमिस किया गया था कि जो भी लोग हमारे यूट्यूब सब्सक्राइबर हैं उनके लिए भी PAID module पर FREE VIDEO बनवाया जाएगा, तो उसी क्रम में ये पहला मॉड्यूल है इंग्लिश माध्यम का। हिंदी मीडियम का मॉड्यूल आपके, अ, अपने YouTube channel study for civil services में जल्द देखने को मिलेगा। जो भी लोग पेड ग्रुप में हैं वो इस वीडियो को देख सकते हैं। आपको मॉड्यूल पढ़ना है और साथ ही साथ पेड क्विज जरूर लगानी है जो इस मॉड्यूल पर आधारित आपको दी जाएंगे 25 क्वेश्चंस आपके पेड वाले क्विज ग्रुप में, उसको जरूर आप सॉल्व कर लीजिएगा। इससे आपका काफ़ी कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा और आप ये भी देख पाएंगे कि जो हमने मॉड्यूल पढ़ा है उसमें किस तरीके से तथ्य हमारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इंडियन ज्योग्राफी सेक्शन है मॉड्यूल नंबर 1 में। तो हम यहाँ पर ज्योग्राफी ऑफ इंडिया शुरू कर रहे हैं। हमने यहाँ पर अपने भारत का नक्शा लगा रखा है, यहाँ पर एनसीईआरटी का नॉन कॉपीराइट नक्शा है, यहाँ पे लेटेस्ट भी अपलोडेड है, पीआईबी की वेबसाइट पर देख सकते हैं, कोई महत्वपूर्ण परिवर्तन नहीं है। जम्मू कश्मीर लद्दाख अलग अलग हो गए हैं, तो ये वाला नक्शा आप देख सकते हैं। नक्शा रटा होना चाहिए, हम लोग ऐसा मानते हैं। कई बार आपको लगता है कि नक्शा, नक्शे से संबंधित सवाल नहीं पूछे जाते हैं हमारे एग्जाम में, क्योंकि ये बहुत बार पूछी जा चुकी है चीज़ें। लेकिन हरियाणा पीसीएस में एक सवाल आया था, अ, जो कि हमारे मैप ऑफ इंडिया पर आधारित था और बहुत ईजी क्वेश्चन नहीं था। ये एक, अ, क्वेश्चन जो हाल फिलहाल देखा गया है भारत के नक्शे से एसोसिएटेड क्वेश्चन, एकदम नवीनतम। अब बिना अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से लगे स्थलबद्ध राज्यों में कौन से राज्य भारत में अधिकतम उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी राज्य हैं? ठीक है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं से जो ना लगे हों, स्थलबद्ध हों, वो कौन से आपके उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी राज्य हैं। बहुत ही इनोवेटिव क्वेश्चन बनाया था हरियाणा पीसीएस ने। तो हरियाणा जो है उत्तरी तौर पर सबसे, अ, जो भारत में पड़ने वाला राज्य है जो किसी भी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को टच नहीं करता और साथ ही साथ स्थलबद्ध है। ठीक है, दक्षिणी की बात कर ले जो स्थलबद्ध है और, अ, जो है किसी अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा नहीं करता वो तेलंगाना है। और पूर्वी तौर पर जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा को साझा ना करते हुए स्थलबद्ध है वो झारखंड है। और उत्तरी और ये जो है पश्चिम तौर पर अगर हम देखें जो स्थलबद्ध भी है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता वो मध्य प्रदेश है, क्योंकि राजस्थान लिख देते तो वो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करता है। तो इस तरीके से हमारे, अ, प्यारे भारत से संबंधित ये बहुत इनोवेटिव क्वेश्चन बनाया गया था, तो मैंने आपको शो कर दिया है। अब हम आ जाते हैं तथ्यों पर, क्योंकि तथ्य परक एग्जाम है, तथ्य परक प्रश्न आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे। Geography of India, geography of world से ज्योग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है RO ARO prelims के लिए भी और RO ARO mains के लिए भी, जो कि ऑब्जेक्टिव होता है। Name of the country India that is Bharat. Article 1 clause 1 में भारत का जो नाम है वो है इंडिया दैट इज भारत, यानी इंग्लिश संदर्भ में इंडिया और भारतीय संदर्भों में लिखेंगे तो भारत, ये भारत का नाम है ऑफिशियल।
अदर नेम्स आर्यवर्त है, जम्बूद्वीप है, भारतवर्ष है, हिंदुस्तान है, ठीक। कैपिटल ऑफ इंडिया है, नेशनल एनिमल है, हेरिटेज एनिमल है, एलिफेंट है, तो ये सब चीज़ें हम जानते रहे हैं, बहुत बार पूछी भी जा चुकी हैं। मैं आपको वो तथ्य यहाँ पर भारत के बारे में बताता हूँ जो अभी पूछे जा सकते हैं। जैसे रीजनल वाटर बाउंड्री जो है 12 ओशियनिक माइल से जो है कोस्ट से लगती है, ठीक है। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन जो है भारत का ये 200 नॉटिकल माइल्स कॉन्टेजियस कोस्ट से आगे तक है, और कॉन्टेजियस रीजन 24 नॉटिकल माइल कोस्ट लाइन से यहाँ तक कॉन्टेजियस रीजन भारत का है, ठीक। Share of world total area, total area का जो भारत कवर करता है वो दो दशमलव चार दो प्रतिशत है, ठीक। ऑफिशियल लैंग्वेज जो है हिंदी है और नेशनल स्क्रिप्ट देवनागरी है, नेशनल सॉन्ग वंदे मातरम है, नेशनल एंथम जनगणमन है। हमारा जो आदर्श वाक्य है वो सत्यमेव जयते है, यानी कि सत्य की जीत होती है। ज्योमेट्रिकल शेप क्वाड्रिलेटरल है। एक्सटेंशन ऑफ माउंटेनियस रीजन ये दस दशमलव सात प्रतिशत है करीब। प्लेट्यू रीजन जो है ये सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत है। States with international boundary, Bharat के सत्रह ऐसे राज्य हैं जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा करते हैं अलग अलग देशों से। नंबर ऑफ मेजर पोर्ट्स जो है वो तेरह है। फीमेल लिटरेसी इतनी है। अब ये सेंसस में हम वैसे बताएंगे आगे के मॉड्यूल में, तो सेंसस के आंकड़े मैं यहाँ पर स्किप कर रहा हूँ, ठीक है। डिकेडल ग्रोथ देख लीजिएगा, ये कभी कभी आ जाता है। सेवनटीन पॉइंट सेवन परसेंट दो हज़ार एक से दो हज़ार ग्यारह तक हमने अचीव की है। वर्ल्ड पॉपुलेशन का सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत भारत कवर करता है, ठीक है। अब भारत में लैटिट्यूड वगैरह से देख लेते हैं क्या तथ्य पूछे जा सकते हैं। वास्ट कंट्री इंडिया इंटायरली जो है नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में पड़ता है भारत, ठीक है। मेनलैंड जो है ये आठ इतने से इतने तक है, ये लॉन्गिट्यूड इतने से इतने तक है, बिल्कुल भी नहीं एग्जाम में आएगा, मैं ज़्यादा इस पर नहीं फोकस कर रहा हूँ इसलिए। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत को ऑलमोस्ट दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देता है। मेनलैंड से आगे भारत के दो द्वीप समूह हैं, एक अंडमान निकोबार द्वीप समूह है और एक लक्षद्वीप आइलैंड है, जिनके आइलैंड के बारे में हम फीचर्स पढ़ेंगे आगे चल आगे चल करके मॉड्यूल्स में। लैंडमास इंडिया का है, इसमें 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर का यहाँ पे लैंडमास का एरिया है। इंडिया टोटल एरिया जो है जोग्राफिकल एरिया का 2.4 परसेंट है, बता चुके हैं हम आपको, ठीक है। सेवन्थ लार्जेस्ट कंट्री है पूरे वर्ल्ड में भारत, ठीक है, सातवां सबसे बड़ा देश। अब भारत के उच्चावच की बात कर ले तो यंग फोल्ड माउंटेन जो है, यानी कि नवीन वलित पर्वत या नवीन मोड़दार पर्वत जो है भारत के नॉर्थ वेस्ट में है, नॉर्थ में, नॉर्थ ईस्ट में है, किस फॉर्म में, हिमालय के फॉर्म में। और साउथ में अबाउट 22 डिग्री नॉर्थ लेटीट्यूड से जो है टेपर होने लगते हैं और ये जो है इंडियन ओशियन तक जो है भारत जो है इंडियन ओशियन तक फैला हुआ है, ठीक है। और अरेबियन सी वेस्ट में है भारत के, बे ऑफ बंगाल ईस्ट में है। जैसे उड़ीसा वाला राज्य जो है, जो हमारा पश्चिम बंगाल है वो बे ऑफ बंगाल में पड़ता है, आपका केरल हो गया, आपका महाराष्ट्र हो गया, ये अरेबियन सी साइड पड़ते हैं, ये हम देख चुके हैं ऊपर मैप में। Latitudinal and longitudinal extent of the mainland is about thirty degree, ठीक है। और ईस्ट वेस्ट एक्सटेंट जो है ये स्मॉलर लगता है हमको नॉर्थ साउथ एक्सटेंट से देखने में, ठीक। गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच टाइम लैग दो घंटे के करीब होता है और इसलिए स्टैंडर्ड मरीडियन ऑफ इंडिया यहाँ पे बनाया गया है बयासी दशमलव तीस डिग्री ईस्ट, ठीक है। ये कहाँ से पास होता है ये कई बार थोड़ा सा डाउट रहता है आपके मन में। नैनी इलाहाबाद एक दो बार एग्जाम में मान लिया गया है तो कई बार आपको डाउट रहता है इसमें। एनसीईआरटी बुक्स अभी भी लेटेस्ट वर्जन मिर्जापुर लिख रहे हैं उत्तर प्रदेश, तो आप इसी को मानिएगा। मिर्जापुर ना दिया हो ऑप्शन में तो आप नैनी मान लीजिएगा सिंपल।
हमारे एग्जाम में क्या क्वेश्चन आता है कि स्टैंडर्ड मेरिडियन से कितने जो है भारत के स्टेट पास होते हैं, तो उनकी संख्या और उनके नाम जरूर ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि उत्तर प्रदेश पास होता है और फिर मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर ओडिशा, फिर आंध्र प्रदेश, ये सारे स्टेट पास होते हैं, पाँच होते हैं, ध्यान रखिएगा इनके नाम, क्योंकि इस तरीके से भी सवाल आता है कि स्टैंडर्ड मेरिडियन ऑफ इंडिया से कौन सा स्टेट पास नहीं करता है, ठीक। India is the seventh largest country, सबसे ज़्यादा largest Russia, Canada, China, US, Brazil, Australia respectively हैं। लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की बेसिक डेफिनेशन दी है कि इमेजिनरी लाइंस होती हैं, ये सारे पॉइंट को ज्वाइन करती हैं जो सिमिलर एंगुलर डिस्टेंस बीच में इनके होता है, और ये अर्थ सरफेस को डिग्री मेजर करती है, ठीक है। सेंटर से लेके ऊपर तक जाती हैं, फिर नीचे तक जाती है नॉर्थ साउथ में। और जीरो डिग्री लैटिट्यूड जो इक्वेटर है ये अर्थ को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। ये सारी जो इमेजिनरी लाइन्स हैं कहीं बनी नहीं अर्थ में, ये हमने जो है ग्लोब पर बनाया है अपने कन्वेंशन के लिए, सब आप जानते हैं। ये सारी लाइन एक दूसरे के पैरेलल होती हैं और इसे पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड कहा जाता है, ठीक है। ये कुल मिलाकर कुछ सर्कल्स बनाए जाते हैं जो नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे जाते वक्त घटते बढ़ते जाते हैं। किस तरीके से? इस तरीके से, जैसे सर्कल्स हैं तो जैसे सर्कल जो है नीचे जाते जाएँगे तो इनका सर्कल का ये जो रेडियस है ये घटता हुआ जा रहा है, इस तरीके से ये है। यूपी ट्रिपल एस सी के लिए एग्जाम में कई बार ये पूछते हैं कि हमसे नंबर ऑफ लैटिट्यूड्स कितने होते हैं। इसमें कई बार आपको बड़ा कंफ्यूजन होता है, एक सौ उन्यासी माने कि एक सौ अस्सी माने कि एक सौ इक्यासी माने। आप एनसीईआरटी बुक के हिसाब से एक सौ उन्यासी मानेंगे, यही हमारे एग्जाम में सही माना जाएगा, ध्यान रखिएगा। South of the equator is known as southern hemisphere. Distance between two consecutive latitudinal lines is 111 kilometre. ये किलोमीटर ध्यान रखिएगा। हम जो दो कॉन्स्टिट्यूशनल लैटिट्यूडनल लाइन होती है उसके बीच की दूरी कितनी होती है, 111 किलोमीटर। इमेजिनरी लाइन जो अर्थ सरफेस को ज्वाइन करती है नॉर्थ से साउथ पोल तक इक्वेटर को क्रॉस करते हुए लॉन्गिट्यूड कहलाती हैं, ठीक है, इनको मरीडियन कहा जाता है, ठीक। तो इक्वेटर की तरह कोई फिक्स नहीं है कि जीरो डिग्री पर ही होना चाहिए, हम किसी भी मरीडियन को ले सकते हैं, ठीक है, नंबरिंग ऑफ लैटिट्यूड के लिए। और फाइनली डिसाइड किया गया था इंटरनेशनल एग्रीमेंट जो हुआ था अठारह सौ चौरासी में कि जीरो मरीडियन जो है उसको माना जाएगा, जो मरीडियन पास हो रहा है रॉयल एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी जो ग्रीनविच लंदन में है, ठीक है, उसको मान लिया जाएगा प्राइम मरीडियन, क्योंकि वहीं से फिर समय की गणना होगी। जीरो मरीडियन को प्राइम मरीडियन या फिर ग्रीनविच मरीडियन कहते हैं, या स्टैंडर्ड मरीडियन भी कहते हैं। लॉन्गिट्यूडनल लाइन जो है पैरेलल नहीं होती हैं ईच अदर, ठीक है, मतलब जैसे लैटिट्यूडनल लाइंस जो है एक दूसरे के पैरेलल होती हैं, लॉन्गिट्यूडनल लाइंस नहीं होती हैं, डिस्टेंस जो है वो घटता जाता है। The distance between two longitudinal lines is maximum at equator. Equator पर दो लॉन्गिट्यूडनल लाइंस के बीच डिस्टेंस सबसे ज़्यादा होता है, इतना होता है एक सौ ग्यारह दशमलव तीन तीन किलोमीटर। अब प्राइम मेरिडियन जो है इसको ईस्टर्न हेमिस्फेयर और western of the prime meridian को वेस्टर्न हेमिस्फेयर कहा जाता है, ठीक, इस तरीके से डिवीजन होता है। अब लॉन्गिट्यूड, लॉन्गिट्यूड और टाइम का आपस में क्या रिलेशन है, ये यहाँ पे बताया गया है कि हम कह सकते हैं कि sun traverses 15 degree of longitude per hour और 1 degree of longitude in every 4 minute of time. ये वैल्यू ध्यान रखिएगा, पहले इससे न्यूमेरिकल आते थे हमारे एग्जाम में, अब नहीं आते हैं, ठीक।
एक और इंपॉर्टेंट चीज़ हम नोट करके लाए थे कि countries on prime meridian prime meridian पर पड़ने वाले देश कौन से हैं, उनकी लिस्ट एक बार देखना जरूरी है, क्योंकि हमारे यूपीपीसीएस में फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन से बड़ा प्रेम है यूपीपीसीएस को, तो ये हमसे पूछ सकते हैं। मान लीजिए आपको चार पांच कंट्री दे देंगे, आपको बताएं, आपको कहेंगे कि एबीसीडी में बताइए कि एक दो तीन चार पास होती है कि एक दो तीन पास होती है कि केवल एक या केवल दो। इस तरीके से आपको कंट्री पहचानने को आ सकता है जो प्राइम मेरिडियन से पास होती है। प्राइम मेरिडियन से पास होने वाली कंट्रीज कौन है? Algeria, Burkina Faso, France, Ghana, Mali, Spain, Togo, United Kingdom. अब जल्दी से कमेंट करके बताइए इनको देख करके कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से कौन-कौन सी ऐसी कंट्रीज हैं जो प्राइम मेरिडियन को पास करती हैं। जल्दी से कमेंट करके बताइए, हम मैप भी दिखा दे रहे हैं आपको। तो यहाँ पर जीरो डिग्रीज को माना गया है, ठीक है, ये प्राइम मेरिडियन ऐसे आगे बढ़ रहा है। तो कौन-कौन सी कंट्रीज इससे पास हो रही हैं? ये घाना है इधर, ठीक है, ये टोगो है, ठीक है, घाना हो गया, टोगो हो गया, बर्किना फासो हो गया, अल्जीरिया हो गया, माली हो गया, ठीक। तो कितनी कंट्री हो गई अफ्रीका से? पाँच हो गई, ठीक। और ये देन उसके बाद अगर हम देखें you, United kingdom से तो हो ही रही है, फिर फ्रांस, फिर स्पेन, इस तरीके से, और फिर नीचे इधर Queen Maud Land region of Antarctica से, तो यहाँ से पास होती है आपकी प्राइम मेरिडियन से ये कंट्रीज। अब तक हमने जो ज्योग्राफी ऑफ इंडिया के बारे में पढ़ा उसमें हम ये सवाल करेंगे, ये आर ओ मेंस का सवाल है। आर ओ मेंस री एग्जाम जो हुआ था 2016 वाला 2020 में, उसमें प्रश्न पूछा गया था, ठीक है, कि इसमें बताइए कौन सा स्टेटमेंट आपका इनकरेक्ट है, असत्य कथन बताना है। भारत सातवां सबसे बड़ा देश है, मैंने बता दिया आपको, और भारत जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा राष्ट्र है, आगे के मॉड्यूल में जनसंख्या वगैरह डिस्कस करेंगे ही। और चाइना जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या है इस समय, और इंडिया की सेकंड नंबर पर है। एक और महत्वपूर्ण तथ्य ये है, अगर आपने जुलाई करंट पढ़ा है study for civil services का, तो जो latest world economic prospects report आई है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा, यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड के द्वारा जो जारी की जाती है, उसमें ये कहा गया है हमसे कि 2023 के अंत तक भारत जो है चीन को पीछे छोड़ देगा जनसंख्या के मामले में। तो ये भी एक रोचक तथ्य ध्यान रखिएगा। बाउंड्री जो है ये करीब 15,200 किलोमीटर एक्सटेंड होती है। Earliest sunrise is seen in Mizoram state, यहाँ पे गलती हो जाती है क्योंकि सबसे पहले सनराइज कहाँ पे होती है? अरुणाचल प्रदेश में होती है, ठीक है। तो सर्व सर्वप्रथम सूर्योदय इसके अरुणाचल प्रदेश में होता है, मिजोरम में नहीं, इस वजह से हमारा डी वाला कथन आपका इनकरेक्ट। इंदिरा पॉइंट की बात कर लें, सदर मोस्ट पॉइंट ऑफ इंडिया ये माना जाता है, ये ग्रेट निकोबार आइलैंड में है। गुजरात की कॉस्ट लाइन जो है लॉन्गेस्ट है, ये भी आर ओ मीन्स आर ओ प्री 2016 में आया था कि सबसे ज़्यादा लॉन्ग कॉस्ट लाइन किसकी ज़्यादा है, गुजरात की। Gujarat has the longest coast line. यहाँ पर क्रीक बहुत ज़्यादा है। सिक्स डिग्री चैनल जो है सेपरेट करता है इंडिया इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया को, ठीक है, इसको ग्रेट चैनल बोलते हैं। एट डिग्री चैनल जो है सेपरेट करता है मालदीव मिनिकॉय को, नाइन डिग्री चैनल सेपरेट करता है लक्षद्वीप मिनिकॉय को, और टेन डिग्री चैनल सेपरेट करता है अंडमान और निकोबार आइलैंड को। तो ये कुछ चैनल्स जो हैं इनसे पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा इनके बारे में। सदर्न मोस्ट पॉइंट जो है मेनलैंड ऑफ इंडिया का वो कन्याकुमारी में माना जाता है, ठीक है, तमिलनाडु में। और नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट जो है वो माना जाता है जम्मू कश्मीर में इंदिरा कोल को। ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट जो है किबिथू है अरुणाचल प्रदेश में, और गुहार मोती जो है गुजरात में। नाइन डिग्री चैनल हमने आपको बताया मालदीव और लक्षद्वीप को अलग करता है, यानी कि मिनिकॉय आइलैंड जो मालदीव का पार्ट है उससे लक्षद्वीप को, एट डिग्री चैनल जो है मालदीव को और मिनिकॉय को अलग करता है। और Nine degree channel Minicoy Lakshadweep को सेपरेट करता है। मैंने आपको शायद यहाँ पे मालदीव का पार्ट इसको बोल दिया, नहीं यहाँ पे कंफ्यूजन हो गई। मिनिकॉय जो है सदर्न मोस्ट आइलैंड है लक्षद्वीप का, मालदीव का पार्ट ही नहीं है। एट डिग्री चैनल जो है मालदीव और मिनिकॉय को अलग करता है। Ten degree channel Little Andaman को कार निकोबार से अलग करता है, ठीक। इसके बाद हम साइंस वाले सेक्शन में देखेंगे, फिजिक्स से शुरू कर रहे हैं, ठीक है। फिजिक्स में यूनिट्स हमको देखनी होती है। इस साल यूपीपीसीएस में भी यूनिट से सवाल आया है। यूनिट दो प्रकार की होती है, एक फंडामेंटल यूनिट और एक डिराइव्ड यूनिट। फंडामेंटल यूनिट्स जो है वो लिमिटेड होती हैं, उन्हीं से फिर का यूनिट जो है डिराइव की जाती है, उन्हीं से निकाली जाती है, हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। इतना ही डेफिनेशन है, ज़्यादा नहीं याद करना है। ये याद करना है हमको कि कौन कौन से फंडामेंटल यूनिट्स होते हैं, ठीक, क्योंकि ये पूछ सकते हैं कि कौन सा फंडामेंटल यूनिट नहीं है। फंडामेंटल यूनिट कौन कौन से होते हैं? सात होते हैं। इनको आपको ध्यान रखना चाहिए हमेशा के लिए। लेंथ का मीटर होता है, मास का किलोग्राम होता है, और टाइम का सेकंड होता है, इलेक्ट्रिक करंट का एम्पियर, थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर का हो जाता है केल्विन, और अमाउंट ऑफ सब्सटेंस का मोल हो जाएगा, ल्यूमिनस इंटेंसिटी का कैंडेला हो जाएगा। इनके सिंबल ये यहाँ पे दिए हुए हैं। भौतिक राशियाँ दो प्रकार की होती हैं, स्केलर क्वांटिटी और वेक्टर क्वांटिटी। अब मैं कहूँगा कि आरओ में हमको बहुत डीप एक्सपर्टीज नहीं चाहिए इसकी, हमको खाली डेफिनेशन चाहिए और हमको एग्जाम्पल याद करने होंगे कौन कौन से स्केलर होते हैं, कौन कौन से वेक्टर होते हैं, इसी से हमारा काम हो जाता है। स्केलर क्वांटिटी जो है जिनमें सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, डायरेक्शन नहीं होता है, ठीक है। ये जो है सिंगल नंबर से और प्रॉपर यूनिट से स्पेसिफाई की जाते हैं, जैसे कि length, density, volume, area, work, distance, mass, speed, time, power, energy, electric current, pressure, gravitational potential, electric potential, ये जो है सब होते हैं स्केलर क्वांटिटी, ठीक है। इनको हम लोग हिंदी में क्या बोलते हैं? सदिश राशियाँ बोलते हैं, ठीक है, या अदिश बोलते हैं, क्योंकि <laughs> मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो गया इसमें। तो स्केलर ध्यान रखिए कुल मिला के कि क्या होती हैं स्केलर राशियाँ, क्योंकि अभी यूपीपीसीएस का जो पेपर हुआ था 2020 में अगर आप देखें तो उसमें पूछा गया था कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल जो है ये आपका स्केलर है कि वेक्टर है, अदिश है कि सदिश है, ये स्टेटमेंट बेस्ड सवाल आया था, ठीक। वेक्टर क्वांटिटीज जो है ये वो क्वांटिटी होती है जिसमें मैग्नीट्यूड होता है और डायरेक्शन होता है, और ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन और एक और पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन दोनों को फॉलो करते हैं, ठीक। ये याद रखिएगा, वेक्टर क्वांटिटी जो है इसमें मैग्नीट्यूड भी होता है, डायरेक्शन भी होता है। ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन और पैरेललोग्राम लॉ ऑफ एडिशन को फॉलो करती हैं क्वांटिटीज। ये कौन कौन सी होती है? ये होती है displacement, acceleration, force, momentum, velocity, linear momentum, angular momentum, torque या मोमेंट ऑफ फोर्स, ये सारी होती हैं। अगर आप एक याद कर लेंगे कि ये वाली स्केलर होती हैं तो ये उनसे अलग करना आसान हो जाएगा कि ये वाली वेक्टर नहीं होती हैं। इस तरीके से हमारा काम हो जाएगा। वेरियस सिस्टम ऑफ मेजरमेंट में सबसे पहले एम के एस सिस्टम होता है, तो यूनिट ऑफ लेंथ मीटर होती है, यूनिट ऑफ मास किलोग्राम होता है, यूनिट ऑफ टाइम सेकेंड होता है, ठीक है। इंजीनियरिंग और इंडस्ट्रियल सेक्टर में मीटर किलोग्राम सेकंड सिस्टम का यूज़ करते हैं, इसको एम के एस बोलते हैं। सेंटीमीटर ग्राम सेकंड सिस्टम, इसको सी जी एस बोल दिया जाता है। इसमें यूनिट जो यूज़ की जाती है एक्सटेंसिवली वो सेंटीमीटर होती है, मास के लिए ग्राम होती है, यूनिट के लिए सेकंड होती है। ये इसको जो है फ्रेंच सिस्टम भी कहा जाता है, ठीक, बस इतना देखना है इसमें। फुट पाउंड सेकंड सिस्टम, ये P F S system system है, ठीक है। ये पाउंड से आपको याद आ रहा है कि पाउंड कहाँ की क्वांटिटी होती है, ब्रिटे-, ब्रिटेन की होती है, तो ये ब्रिटिश सिस्टम है, इंग्लैंड में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, ठीक। तो लेंथ मास टाइम जो है इसको फंडामेंटल क्वांटिटीज़ की तरीके लिया जाता है।
तो ये हो गए सिस्टम्स। अब एसआई सिस्टम्स जो हैं ये French word Systeme International de Unités से लिए गए हैं, जिसका मतलब होता है international system of units. SI system जो है ये स्टैंडर्ड स्कीम ऑफ सिंबल्स हैं, इनको क्रिएट किया गया था और general conference of weights and measurement हुई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में। इसमें कहा गया था साइंटिफिक, टेक्निकल, इंडस्ट्रियल, कॉमर्शियल कामों के लिए हम इन्हीं सिंबल्स का यूज़ करेंगे और यही मानक सिंबल माने जाएंगे। एसआई सिस्टम में सात फंडामेंटल यूनिट हम आपको पहले ही बता चुके हैं, दो इसके सप्लीमेंट्री यूनिट होते हैं, ठीक है। ये प्लेन एंगल के लिए रेडियन इसका होता है फंडामेंटल यूनिट, और सॉलिड एंगल के लिए स्टेरेडियन होता है, ठीक है। दो दो ये सप्लीमेंट्री भी होते हैं, ध्यान रखिएगा। मेजरमेंट ऑफ लेंथ के लिए हम मीटर वगैरह यूज़ कर लेते हैं, किलोमीटर्स यूज़ कर लेते हैं एक्सटेंसिवली। बहुत हमको पतली दूरी नापनी होती है या मोटाई नापनी होती है किसी चीज़ की, उसमें स्क्रू गॉज का यूज़ करते हैं, वो ten raise to the power minus five metre यानी कि बहुत छोटी राशि जो है नाप लेता है। वर्नियर कैलिपर जो है इसमें accuracy ten raise to the power minus four metre तक की एक्यूरेसी होती है इसकी। मेजरमेंट ऑफ लार्ज डिस्टेंसेस, अब मीटर लेकर तो नहीं नापेंगे आप किस अर्थ से लेकर सन की दूरी कितनी है, तो उसके लिए अलग मेथड यूज़ किया जाता है, उसको पैरेलैक्स मेथड बोलते हैं। मास की, की डेफिनेशन क्या होती है? Mass is a basic property of matter, it does not depend on the temperature, pressure और location of the object in the space. SI unit जो है किलोग्राम होती है मास की। Prototypes of international standard kilogram supplied by International Bureau of Weights and Measurement are available in many laboratories across different countries. हम जो ये बाट और बटखरा यूज़ करते हैं ये कहाँ से आया, हमको कैसे पता चला कि इसी जो है लोहे के बाट में एक किलो हम नापेंगे, वो कैसे पता चला? क्योंकि International Bureau of Weights and Measurement से जो है ये प्रोटोटाइप सप्लाई किए गए कि हाँ ये बटखरा है, ये एक किलो माना जाएगा, तो उसी से हमने कॉपी करके बना लिया, वही जो हमको बाजार में देखने को मिलते हैं। इंडिया में ये जो प्रोटोटाइप है अवेलेबल है national physical laboratory New Delhi में। अब प्रेशर की डेफिनेशन क्या है? Force exerted on a unit area of a plane is called pressure. Pressure is a scalar quantity, ठीक है। प्रेशर स्केलर क्वांटिटी है। एक पास्कल जो है, पास्कल पास्कल होता है one newton upon metre square, ठीक है। वन न्यूटन इन यानी कि फोर्स एक्सर्टेड और मीटर से यूनिट एरिया मापा गया है। नॉन एसआई यूनिट जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर की वो बार होती है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर मान, नापते हैं बार में, ठीक है, जो ten raise to the power minus five metre metre square से डिवाइडेड, इस तरीके से इसको शो करते हैं। One bar is equal to ten raise to the power minus five pascal. अगर आप बीपीएससी वगैरह पेपर देते हैं तो ये वैल्यूज़ पूछी जाती हैं। आरओ एग्जाम में, यूपीपीएससी के एग्जाम में डायरेक्ट वैल्यू अब नहीं पूछी जा रही है लेटेस्ट पैटर्न में, लेकिन फिर भी हमें कोई चीज़ इग्नोर नहीं करनी चाहिए। भौतिक राशियों की डायमेंशंस क्या होती हैं? Dimensions of physical quantities are the powers that are put on the fundamental units to express the unit of that amount. तो फिजिकल क्वांटिटीज़ में यूनिट जो है एक्सप्रेस की जाती है एम एल और टी, और ये आ, ये जो टेम्परेचर का सिंबल होता है इसमें, ठीक है, इलेक्ट्रिक करंट का सिंबल इसमें ए लिया जाता है, तो इस तरीके से एक्सप्रेस किया जाता है डायमेंशंस को। डायमेंशंस हम बहुत डीप में नहीं पढ़ना आरओ के लिए, ठीक है। डायमेंशन लेस क्वांटिटीज़ कौन कौन सी होती हैं वो एक बार देख लीजिएगा इसमें।
जिन क्वांटिटीज़ की डायमेंशन नहीं होती हैं। तो वो प्लेन एंगल होते हैं, सॉलिड एंगल होते हैं, relative density, specific gravity, angle, elastic strain और पॉइजन्स रेशियो जो है ये डायमेंशनलेस क्वांटिटीज़ के एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। बस ये देखिए इसमें, और ये वेरियस पावर्स दिए हुए हैं, इसमें कभी कभी पूछ लिया जाता है सबसे छोटा कौन है, जैसे डेसी से छोटा सेंटी है, सेंटी से छोटा मिली है, मिली से छोटा माइक्रो है, फिर नैनो है, फिर पिको है, फिर फर्मी है, फिर एटो है। आ, कई बार यूपीपीसीएस ने भी पिको पूछा है, फर्मी पूछा है, ठीक है। इनकी वैल्यूज़ कभी कभी आपको लर्न करनी होती है, इसको एक बार देखिएगा, ठीक। और ऐसे ही जो है इधर पे हमको देखना है कि डेका के डेका से बड़ा होता है हेक्टो, हेक्टो से बड़ा होता है किलो, किलो से बड़ा मेगा, फिर गीगा, फिर टेरा, फिर पेटा, फिर एक्सा, ठीक। अब कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल वाले फैक्ट्स जिससे सवाल बनने की ज़्यादा संभावना होती है, जैसे sonar, sound navigation and ranging, ये किस लिए यूज़ की जाती है सिस्टम, ये submerged objects in the ocean, समुद्र में डूबे हुए ऑब्जेक्ट्स या फिर पिंडों को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसमें लोकेट करने के लिए उनको। It is based on a very simple principle, pulse of ultrasonic waves is sent into water. Sonar में कई बार हमसे पूछा गया है अलग अलग तरीके के एग्जाम्स में कि सोनार में हम किस तरीके की वेव्स का यूज़ करते हैं, तो उसमें हम अल्ट्रासोनिक वेव्स का यूज़ करते हैं, ध्यान रखिएगा। और जब ये अल्ट्रासोनिक वेव्स जो है टारगेट से स्ट्राइक करके वापस आती हैं, सोर्स से स्ट्राइक करके, तो हम उनको उनसे अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ऑब्जेक्ट जो है समुद्र में कितना नीचे है, तैर रहा है। जो पनडुब्बियाँ डूब जाती हैं और जो आइसबर्ग्स वगैरह होते हैं उनकी दूरी का अंदाज़ा लगाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है सोनार को, sound navigation and ranging. Thermoresistors वो डिवाइस हैं जो कि एक्ट करते हैं इलेक्ट्रॉनिक थर्मोमीटर के तरीके, और ये रेजिस्टेंस, ये जो डिवाइस है ये अपना रेजिस्टेंस जो है टेम्परेचर के साथ चेंज करते रहते हैं, ठीक। रडार का मतलब होता है रेडियो डिटेक्टिंग एंड रेंजिंग। जैसे कि हमको पता चल रहा है कि ये रेडियो वेव्स पर आधारित होता है रडार, और ये टेक्निक यूज़ की जाती है, इसमें रेडियो वेव्स को यूज़ किया जाता है ऑब्जेक्ट्स को डिटेक्ट करने के लिए। कई बार आपने युद्ध में चुना सुना होगा, युद्ध क्षेत्र में या सामरिक करंट अफेयर में, कि ये देश जो है रडार बना रहा है। रडार किस लिए यूज़ करते हैं कि दुश्मन के विमान कहाँ पे आ रहे हैं, हमला करने वाले हैं, उनको लोकेट करने के लिए रडार का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें हम यूज़ करते हैं रेडियो वेव्स का, और इससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस रेंज पर, किस एंगल पर और किस वेलोसिटी से ऑब्जेक्ट हमारी तरफ आ रहा है। वो कोई दुश्मन का प्लेन हो सकता है, कोई और अदर जो है ड्रोन हो सकता है, उसको ट्रैक करने के लिए यूज़ किया जाता है। प्रेशर मेज़र करने के लिए मैनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। पूरा हम लिस्ट देंगे आपको क्या मेज़र क्या मेज़र करने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, उसकी भी लिस्ट अभी कराएंगे आगे के मॉड्यूल्स में। लक्स मीटर जो है इसका इस्तेमाल किया जाता है इंटेंसिटी ऑफ लाइट को मेजर करने के लिए। कॉलरी मीटर का यूज़ किया जाता है इंटेंसिटी ऑफ कलर मेजर करने के लिए, ठीक। फिजिक्स में anything that causes a change in the motion of an object is called force. कोई भी स्थिर या बिल्कुल बिना कोई गति करने वाली वस्तु को गति करा दे तो उसी को हम लोग बल कहते हैं फिजिक्स की भाषा में, ठीक। तो मॉडर्न डेफिनेशन ऑफ फोर्स क्या है? An object's mass multiplied by its acceleration. तो फोर्स की मॉडर्न डेफिनेशन क्या है? F is equal to M A, यानी कि मास इंटू एक्सेलरेशन। ये किसने दी थी? आइजैक न्यूटन ने, उन्होंने लॉ ऑफ मोशन दिया था। Light year is a unit of astronomical distance equivalent to the distance of the light travelled in some in the same year, which is nine point five four six into ten raise to the power minus fifteen metres.
तो लाइट ईयर जो है बहुत लंबी दूरी नापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसका, ठीक है? एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंसेस मापने के लिए लाइट ईयर का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत बड़ी राशि आप देख सकते हैं, मीटर में इसको कन्वर्ट करेंगे तो इतनी आ रही है, ठीक? कि लाइट ईयर के बारे में बीपीएससी जो है अनगिनत बार पूछ चुका है कि किसकी यूनिट है तो बीपीएससी के अनुसार मतलब आ, हमको याद रखना चाहिए। और भी एग्जाम में आ सकता है कि ये जो यूनिट है वो डिस्टेंस की है, ठीक? इसको यूपीपीसीएस भी पूछ सकता है, ऐसी बात नहीं है। लाइट ईयर से आप लोग समझ सकते हैं कि लाइट से संबंधित होगा, ऐसा नहीं है, डिस्टेंस की यूनिट है लाइट ईयर। इंडियन इकोनॉमी की बात करें तो स्टैटिक पोर्शन बहुत ही हमको लिमिटेड पढ़ना है, हमको खाली कुछ परिभाषाओं पर फोकस करना है, कुछ टर्म्स की मीनिंग समझनी है, ठीक है? क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था का जो हिस्सा है कई बार वो बजट इकोनॉमिक सर्वे से लिंक करके समसामयिक घटनाओं पर आधारित उससे तथ्यपरक सवाल बनते हैं। इंडियन इकोनॉमी में आपकी समझ डेवलप करने के लिए जिन डेफिनेशंस को जानना जरूरी है उसी का मॉड्यूल वन में कवर कर रहे हैं। जैसे इनफॉर्मल सेक्टर इंटरप्राइज क्या होता है। इनफॉर्मल सेक्टर इंटरप्राइज वो प्राइवेट सेक्टर इंटरप्राइज होता है जहाँ पर दस वर्कर से कम लोग काम करते हैं डेली बेसिस पर। वो छोटी सी दुकान हो सकती है जहाँ चार पाँच लोग काम कर रहे हैं, छोटी सी फैक्ट्री हो सकती है जहाँ पर प्लाई का काम होता है, कोई फर्नीचर की दुकान हो सकती है जहाँ पर दो चार लोग काम कर रहे हैं, या फिर एक ही परिवार के लोग जहाँ पे काम कर रहे हैं, वो जो है इनफॉर्मल सेक्टर एंटरप्राइज होता है। इनफॉर्मल सेक्टर एंटरप्राइज जो है कोई इसमें स्पेसिफिक रूल नहीं होता है किसको क्या सैलरी देनी है, कितना टैक्स भरना है, क्योंकि इनका रेगुलेशन नहीं हो पाता है। जबकि जो फॉर्मल सेक्टर एंटरप्राइज होता है कोई ना कोई एक्ट, कोई ना कोई संहिता के तहत उसका संचालन किया जाता है और उसमें जो भी लोग काम करते हैं उनका बीमा के प्रावधान होते हैं। जहाँ पे काम होता है वहाँ पर अग्निशामक यंत्रों को देखा जाता है लगे हैं कि नहीं लगे हैं। बहुत सारे रेगुलेशन फॉर्मल सेक्टर को फॉलो करने होते हैं। इनविजिबल्स किसको बोलते हैं इकोनॉमिक टर्म्स में? Various items enter in the current account of the balance of payment some of which are not visible goods, यानी कि जो प्रत्यक्ष मदें होती हैं और उस फॉर्म में नहीं होते हैं, उनको नहीं देख पा रहे हैं हम, लेकिन बुक ऑफ अकाउंट में उनको इंटर किया जाता है, ठीक। इनविजिबल्स आर मेनली सर्विसेज, जो सेवाएं हम लेते हैं, जैसे टूरिज्म हो गया, जैसे ट्रांसपोर्ट हो गया, जैसे मान लीजिए कि माल पहुंचाने के लिए ट्रक आपने किया, ठीक, तो ट्रक माल तो पहुंचा गया एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन वो माल पहुंचाना दिख थोड़ा ना रहा है, वो तो खर्च हो गया खाली, ट्रक दे के सामान चला गया, हर समय ट्रक थोड़ा ना आपको दिखेगा आंखों से, तो यही हो गया इनविजिबल्स, ठीक। आपके यहाँ पे कोई जो है आपने अपने वर्कर्स को जो है, मतलब आपने अगर आप कोई संगठन है तो आप ऐसा अज्यूम कर लीजिए, तो अगर आपने कोई वर्कर्स को हॉलीडे पे भेजा तो आपने भेज दिया, उनको सेवाएं दी, उस पर खर्चा हुआ, उसको जो है दिखाया गया बैलेंस शीट में। तो इनविजिबल्स में क्या क्या चीज़ें इंक्लूड होती हैं? सेंट अब्रोड और received from abroad, private transfers of fund, government grants and interest, profits and dividends, ये सब इनविजिबल्स में आते हैं, ध्यान रखिएगा। डिवैल्यूएशन क्या होता है? A fall in the exchange rate which reduces the value of a currency in terms of other countries. जैसे डिवैल्यूएशन टर्म्स में है कि रुपया गिर गया, तो रुपया गिर गया का मतलब यही होता है कि रुपए का मूल्य अदर कंट्रीज की करेंसी से कम हो गया, ठीक। जनरली डॉलर में मापा जाता है डिवैल्यूएशन। डिवैल्यूएशन को अवमूल्यन भी बोलते हैं, ठीक है।
अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या होती है? It is defined with respect to a particular value or action and is equal to the value of the foregone alternative choice or action. मतलब कि कोई अवसर अगर आपने खो दिया तो उससे कितना घाटा हुआ, ये सब अपॉर्चुनिटी कॉस्ट में रखा जाता है। Casual wage labour, a person who is casually engaged in others farm or non farm enterprise in return receive wages according to the terms of daily and periodic work contract. Casual wage labourer का मतलब हो गया दिहाड़ी, जिसको हम लोग बोलते हैं, ठीक है। दिहाड़ी एक दिन का काम करा के दी जाती है, कोई इसमें लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट नहीं होता, जो भी फिक्स्ड पेमेंट होती है उसको दे दी जाती है, ठीक। ये कैजुअल वेज लेबरर या फिर दैनिक मजदूरी या दिहाड़ी हो गया। Integration of domestic economy, a situation where the policies of government to facilitate trade, free trade and investment with other countries, making the domestic economy work together with other economies in an efficient and mutually interdependent way. तो इंटीग्रेशन का मतलब यही होता है कि हम अपनी इकोनॉमी को ओपन करते हैं और अदर इकोनॉमी से व्यापार करना शुरू करते हैं, ठीक है। तो जब भी हम एक अर्थव्यवस्था को मुक्त करते हैं तो उसका मतलब होता है हमेशा ही कि गवर्नमेंट उससे अपना जो है नियंत्रण ढीला करती है, नियंत्रण को थोड़ा कम किया जाता है। इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन क्या है? Policy of a state for the development of economy in which import of good is generally substituted by domestic production. इसका मतलब ये है कि जब हम आयात कर रहे होते हैं उसको हम लोग कम करते हैं, आयात की जगह हम लोग जो डोमेस्टिक प्रोडक्शन होता है उसको बढ़ावा देते हैं। किस तरीके से? इंपोर्ट कंट्रोल लगाते हैं, टैरिफ लगाते हैं, यानी कि अगर आयात करेगा तो उसको ज़्यादा शुल्क देना पड़ेगा, तो मजबूर करते हैं जानबूझ करके कि यहीं पर बनाओ और बाहर से ना मंगवाओ, ठीक। With a view to encourage domestic industry on grounds of self sufficiency and domestic employment. Atmanirbhar Bharat, आत्मनिर्भर आत्मनिर्भरता का जो अवधारणा की जो अवधारणा है वो उसी पर आधारित है। जब हम यहीं की इंडस्ट्रीज़ को प्रमोट करेंगे और अदर इंपोर्ट कोई कर रहा है तो बल्कि उस पर टैरिफ भी लगाएंगे, तो यही आत्मनिर्भर भारत का कॉन्सेप्ट। अब टैरिफ की बात हो रही है तो टैरिफ जो है, टैरिफ और on imports which can be levied either on fiscal fiscal units, ठीक है, और ऑन वैल्यू। तो फिस्कल यूनिट्स पर या फिर वैल्यू पर जो टैक्स लगाया जाता है खासकर इंपोर्ट पर, उसी को टैरिफ बोला जाता है। अगर आयात यहाँ से कोई कर रहा है किसी दूसरे देश से, कई सारे हाई एंड गैजेट्स होते हैं उस पर बहुत सारा सरकार टैरिफ लगा देती है, ठीक है, जिससे यहाँ की इंडस्ट्रीज, यहाँ की स्टार्टअप प्रमोट हो। टैरिफ लगाने के दो क्या मतलब ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक तो ये है कि यहीं पर जो है लोग गुड्स बनाएं, बाहर से ना मंगवाएं। दूसरा, अगर यहाँ पे गुड्स आ भी रहा है दूसरी कंट्री का तो उससे भारत के देश को फ़ायदा हो, ठीक, या फिर जहाँ पे भी गुड आ रहा है उसको फ़ायदा हो, ठीक है। टैरिफ जब भी लगाया जाएगा तो उसके इम्प्लीकेशंस क्या है? सबसे पहले जो गवर्नमेंट जो है टैरिफ लगा रही है उसको फ़ायदा होगा, ठीक है, लेकिन यहाँ पे घाटा किसका होगा? जिसने जो है इंपोर्ट किया है, जिसने यहाँ पर हाई एंड मोटरसाइकिल मंगाई है, तो जिसने जिससे फर्म से ख़रीदा, अमेरिका के किसी फर्म से ख़रीदा, उसका फ़ायदा हुआ। सरकार ने, भारत सरकार ने टैक्स लगा दिया, उसका फ़ायदा हो गया। घाटा किसका हो? कस्टमर का। तो कस्टमर इतना सारा टैरिफ जब देखेगा तो कोई भारतीय बाइक चलाएगा। तो ये सब कुछ टैरिफ कई बार आप देखते हैं कि यहाँ टैरिफ बढ़ाया, वहाँ टैरिफ बढ़ाया, तो यही उद्देश्य होता है कि हम नहीं चाहते।
एज अ कंट्री हम नहीं चाहते कि हम बाहर से कोई सामान मंगवाएं, यहीं के सामान को या तो यूज़ किया जाए या फिर यहीं पर हाई एंड टेक्नोलॉजीज़ के माध्यम से जो सामान विदेश में मिल रहा है वैसा ही बनाने का यहाँ लोग प्रयास करें, ठीक है, ना कि सिर्फ इंपोर्ट करने की कोशिश करें, इसलिए टैरिफ लगाया जाता है। टैरिफ बैरियर भी वही हो गया कि टैक्सेस के फॉर्म में रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं इंपोर्ट को पूरी तरीके से सरकार को जब, देखिए ऐसा तो नहीं है कि सारे इंपोर्ट बंद कर दे सरकार, लेकिन कई बार हाई उसमें टैरिफ लगाने का उद्देश्य यही होता है कि इंपोर्ट हम कम करना चाहते हैं। इंपोर्ट लाइसेंसिंग का मतलब हो गया कि गवर्नमेंट से लाइसेंस या कॉम्प्लायंस यहाँ पे लेना होता है गुड्स को यहाँ पर मंगवाने के लिए, किसी दूसरे देश से गुड्स को मंगवाने के लिए जो इम्पोर्ट लाइसेंस चाहिए होता है वही इंपोर्ट लाइसेंस होता है। प्रोडक्टिविटी का मतलब होता है output per unit of input employed, जितना आप पैसा लगा रहे हैं, जितना आप उसमें ह्यूमन रिसोर्स खर्च कर रहे हैं, उससे जो लाभ निकलता है या फिर उससे जो आउटपुट निकलता है उससे जब इन इनपुट को माइनस कर देते हैं वही प्रोडक्टिविटी हमको मिल जाती है। कॉलोनियलिज्म क्या होता है? साम्राज्यवाद, practice of acquiring colonies by conquest and other means and making them dependent. जैसे कि ब्रिटिशर्स ने भारत के साथ किया था, कई सारी यूरोपियन कंट्रीज़ ने अफ्रीकन कंट्रीज़ में किया, उनको गुलाम बनाया, ठीक, उनके रिसोर्सेज को हथियाने का प्रयास किया। इसमें कई सारी उनकी थ्योरीज थी, जैसे वाइट मैन्स बर्डन, वो कभी इस कार्य को घृणित नहीं मानते थे, वो मानते थे कि वहाँ पर सभ्यता पहुँचा रहे हैं। अगर किसी अफ्रीकन कंट्री जहाँ पर बहुत सारे मिनरल रिसोर्सेज हैं उसको लेकर के वो ब्रिटेन ले जाते थे और उसके बदले में उनको कुछ दे देते थे, कुल मिलाकर शासन करते थे दूसरे देश पर और उसके नेचुरल रिसोर्सेज का दोहन करते थे अपने स्वदेश का फ़ायदा कराने के लिए, ठीक है। मतलब ब्रिटिशर्स यहाँ पर आए थे तो यहाँ पर अगर शासन कर भी रहे थे, यहाँ पर पॉलिसीज ला भी रहे थे, तो उनका primary objective development of Britain होता था, ना कि डेवलपमेंट ऑफ इंडिया। तो ये हो गया आपका कॉलोनिज्म। फिर उसके बाद कंजम्पशन बास्केट हो गया, group of goods and services consumed by a household. जो भी एक घर खर्च करता है जिन वस्तुओं पर, उसी को कंजम्पशन बास्केट बोल देते हैं। 19 आइटम एनएसएसओ ने आइडेंटिफाई किए हैं जो हमारे उपभोग समुच्चय ऑफ कंजम्पशन बास्केट में आते हैं। इसमें जो मेजर हैं वो फ्यूल एंड लाइट हैं, क्लोथिंग है, मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स है, पल्सेस हैं, सीरियल्स हैं, वेजिटेबल्स हैं, क्लॉथ्स हो सकते हैं। मतलब ये 19 मदे हैं जिनका उपभोग एक भारतीय परिवार मोर और लेस करता ही करता है इन सारी चीज़ों का। इसी को उपभोग समुच्चय या फिर कंजम्पशन बास्केट कहा जाता है। अब ये क्यों बनाया कंजम्पशन बास्केट आप सोचेंगे, क्योंकि कई सारे हमको आंकड़े तैयार करने होते हैं एज अ सरकार। आप सोचिए कि आपको गरीबी के आंकड़े जारी करने हैं, आपको बेरोजगारी के आंकड़े जारी करने हैं, महंगाई के आंकड़े, तो आपको पता होना चाहिए कि हमारी जनता क्या उपभोग कर रही है। एंटरप्राइज उद्यम क्या होता है? And undertaking owned and operated by an individual और ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स, कोई व्यक्ति के द्वारा या समूह के द्वारा संचालित कोई उद्यम, उसी को हम लोग एंटरप्राइज बोलते हैं। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी जो है ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है, मिनिस्ट्री ऑफ किसके अंतर्गत काम करता है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, आप कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। तो ये है ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी, ये नोडल एजेंसी भी है कई सारी सरकार की योजनाओं का, ठीक है।
जैसे सौभाग्य योजना वगैरह आई थी तो नोडल एजेंसी बनाई गई थी ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी। जब एल ई डीज़ वगैरह बांटे गए थे तब भी नोडल एजेंसी बनाई गई थी bureau of energy efficiency. M R T P act यानी कि monopolies restrictive trade practices act frame किया गया था इसको, जिससे मोनोपोलिस्टिक प्रैक्टिसेस को रेगुलेट की जा सके। मोनोपोली क्या मतलब होता है? मोनोपोली ऐसे आप समझिए कि कोई फ़ोन अगर लॉन्च होता है भारत में तो अगर एक ही वेबसाइट पे मिलेगा अमेजॉन पे तो उसको मोनोपोली कहेंगे। यानी कि ऐसा साठगांठ बनाई गई है कि ये कंपनी अपना मोबाइल अमेजॉन की वेबसाइट से ही बेच रही है, कोई लोकल मार्केट में मोबाइल नहीं आ पा रहा है, फ्लिपकार्ट के पास वो मोबाइल नहीं जाने दे रहे हैं, तो वो मोनोपोली क्रिएट कर रहे हैं कि चाहे तो देखिए वैसे तो चाहे अमेजॉन और सैमसंग कुछ भी करें, लेकिन अगर वो ऐसा इन्वायरमेंट बना रहे हैं कि वो मोबाइल अमेजॉन के अलावा किसी के पास से मिल ही ना पाए कस्टमर को, तो ऐसी प्रैक्टिस को बोलते हैं मोनोपोली। मोनोपोली घातक भी है इस सेंस में कि ऐसा हो सकता है कि जब वो मोबाइल इतना पॉपुलर हो जाएगा और हर कोई उसको लेना चाहेगा तो उसको हर हर हाल में अमेजॉन की वेबसाइट से लेना पड़ेगा, और जब अमेजॉन की वेबसाइट वाले उसका दाम बढ़ा देंगे तब दिक्कत होगी, तब ये मोनोपोली का एक घाटा भी है, मतलब ये मोनोपोली का एक निगेटिव एस्पेक्ट भी है। इक्विटीज़ की बात कर ले तो shares in the paid up capital और stocks of a company whose holders are considered as owners of the company with voting rights and dividend in the profit. Equities यानी जब साख खरीदते हैं लोग तो कैपिटल और स्टॉक खरीद लेते हैं कंपनी का, उसके हितधारक बन जाते हैं और कह सकते हैं ओनरशिप का एक हिस्सा खरीद लेते हैं और जो भी प्रॉफिट आता है उसमें डिविडेंड भी पाते हैं। ठीक, कैस्केडिंग इफेक्ट क्या होता है? कैस्केडिंग इफेक्ट का मतलब यह होता है जब एक ही वस्तु पर बार बार टैक्स लगाया जाता है। कैस्केडिंग इफेक्ट को ही खत्म करने के लिए जीएसटी लाया गया था। अगर आप देखें तो जैसे मान लीजिए कि सौ रुपये का कॉटन अगर खरीदा गया, उस पर दस परसेंट जी एस टी लगा, फिर वो एक सौ दस रुपये का हो गया, एक सौ दस रुपये पर तीस रुपये प्रॉफिट लेकर एक सौ चालीस का जो है खरीदा किसी टी शर्ट मेकर ने, टी शर्ट मेकर ने जो है उसको जो है एक सौ चालीस रुपये से बढ़ा करके टी शर्ट जब बनाई दो सौ चालीस की बनाई, उस पर फिर सरकार ने दस परसेंट टैक्स लगा दिया, तो वो शर्ट कितने की हो गई, दो सौ चौंसठ की हो गई। कस्टमर को दो सौ चौंसठ की शर्ट मिली, कस्टमर को बताया गया कि उसने दस परसेंट टैक्स दिया शर्ट पर, लेकिन क्या कस्टमर ने दस परसेंट टैक्स दिया? नहीं, कस्टमर ने यहाँ वाला भी तो वहन किया है इस टैक्स का, कस्टमर ने बीस परसेंट दिया है, जबकि उसको बताया गया कि उसने दस ही परसेंट दिया है। तो यही कैस्केडिंग इफेक्ट होता है, इसी को खत्म करने के लिए जीएसटी की अवधारणा आई थी। Non tariff barriers, all the restrictions on imports by government of India in form of other than taxes. जो टैक्स के अलावा अदर रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं नॉन टैरिफ बैरियर्स, यानी कि इतना ही इंपोर्ट किया जा सकता है, इस मद को दस क्वांटिटीज ज़्यादा नहीं मंगा सकते, तो ये हो गया non tariff barrier. Deficit financing का मतलब हो गया situation where the expenditure of government exceeds its revenue. Government जितना कमा नहीं रही उससे ज़्यादा एक्सपेंडिचर हो रहा है तो उसको डेफिसिट बोलते हैं, ठीक है। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, फ्रैंक नोटेस्टीन ने इसको 1945 में लाया था। टिपिकल पैटर्न जब डेथ रेट और बर्थ रेट जो है घटती या बढ़ती है उसमें डेमोग्राफिक ट्रांजिशन होता है। डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की अवधारणा जब ज्योग्राफी के और मॉड्यूल आएंगे तो हम और बड़े बेहतर बेहतरीन तरीके से आपको समझाएंगे।
और जब हम डेमोग्राफिक ट्रांजिशन और बढ़िया तरीके से आपको समझा देंगे तब आप ये वाले क्वेश्चन सॉल्व करने लायक हो जाएंगे, ठीक है। इसमें कई सारी और अवधारणाएं होती हैं, हम समझाएंगे। अगर मैं यही समझाने लगूंगा तो पूरा टाइम चला जाएगा, फिर मॉड्यूल कंप्लीट नहीं हो पाएगा। ये सारे क्वेश्चन आप कर सकेंगे डेमोग्राफिक ट्रांजिशन हमारे समझाने के बाद। न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी ये उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में आई थी। सेवेंथ फाइव ईयर प्लान की शुरुआत से हमने लिबरलाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन पे फोकस किया था और एक पैराडिग्म शिफ्ट माना जा सकता है इंडियन इकोनॉमी में इस न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी को। उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के बाद बहुत सारे मेजर चेंजेस किए गए थे, ठीक है, उनको भी हमको स्टडी करना है। फाइव ईयर प्लान पर भी जब मॉड्यूल आएगा तो और भी इसके बारे में बताएंगे आपको। एक्सपोर्ट प्रमोशन का मतलब ये होता है कि लगातार सरकार यहाँ के एक्सपोर्टर्स को कई सारी छूट प्रदान करती है, उनको जो है प्रोत्साहन देती है जिससे एक्सपोर्ट करें वो। एक्सपोर्ट जितना ज़्यादा कंट्री करती है उतना ही माना जाता है कि उसकी इकोनॉमिक ग्रोथ ज़्यादा हो रही है और ज़्यादा से ज़्यादा फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग्स मिलती है उस कंट्री को जो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है। तो तो ट्रेड बैरियर हटाए जाते हैं, कॉमर्शियल सपोर्ट दिया जाता है, कई कई बार जो है स्टार्टअप्स को बहुत सारी छूट प्रदान की जाती है टैक्सेस से, ठीक है, लोन भी दिया जाता है। तो इस तरीके से एक्सपोर्ट प्रमोशन करता है कोई देश। एम्प्लॉयर्स कौन होते हैं? जो किसी को नौकरी पर रखते हैं, सिंपल बात है। क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस का मतलब ये है restrictions in the form of total quantities और quotas imposed on imports to reduce balance of payment deficit and protect domestic industries. Family labour worker वो होता है जो अपनी फैमिली का है, ठीक है, और उसको जो है हमको रेगुलर तनख्वाह नहीं देनी होती है, वो अपना पर्सनल आदमी होता है, भाई फैमिली लेबर हो गया। इस्टेब्लिशमेंट मतलब जाहिर सी बात है कि कोई संगठन, ठीक है, जैसे यूरोपियन यूनियन का एग्जाम्पल यहाँ पे दिया हुआ है, इसमें सत्ताईस कंट्रीज़ हैं, तो यूरोपियन यूनियन भी एक इस्टेब्लिशमेंट है, तो ये एक संगठन हो गया। इस्टेब्लिशमेंट कोई बिजनेस फर्म भी हो सकती है, ऐसी बात नहीं है कि क्या खाली जो है किसी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन को इस्टेब्लिशमेंट कहेंगे, नहीं, किसी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन को भी कह सकते हैं। एफडीआई क्या होता है? Investment of foreign assets into domestic structures. जब फॉरेन एसेट्स जो है डोमेस्टिक स्ट्रक्चर्स पर जो है इक्विपमेंट्स पर, ऑर्गेनाइजेशंस पर इन्वेस्ट करते हैं तब उसको फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बोलते हैं। It does not include foreign investment into stock markets. Stock markets में जो इन्वेस्टमेंट किया जाता है वो इंक्लूड नहीं होता है एफडीआई में, ध्यान रख लीजिएगा, क्योंकि ये यूके पीसीएस में ऐसे पूछा गया था। इनमें से क्या चीज़ जो है फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में नहीं आएगी, तो foreign investment into stock markets ये एफडीआई में काउंट नहीं की जाती है। The total national income of the company divided by the population in a specific period, ये पर कैपिटा इनकम इससे निकाला जाता है। बैरियर्स टू एंट्री यानी कि कुछ फैक्टर्स जो है uh, अगर लोगों को इन्वेस्टमेंट करने से रोकते हैं किसी इंडस्ट्री में तो वो बैरियर्स होते हैं। कई सार बार बैरियर को हटाने की बात की जाती है, जैसे लाइसेंस के टर्म्स एंड कंडीशन अगर थोड़े से ढीले कर दी जाएं, बहुत सारी छूट अगर प्रदान की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा इंडस्ट्री ग्रो करेगी। अगर आप इतने सारे कॉम्प्लायंस उन पर लगा देंगे कि आपके पास इतना पैसा होना चाहिए, इतनी ज़मीन होनी चाहिए, इतने सारे वर्कर होने चाहिए, उन सभी का बीमा होना चाहिए, आपके पास ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, तो कई बार लोग इंडस्ट्री में प्रवेश नहीं कर पाते। मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट रेट जो है expressed in terms of number of maternal deaths due to child bearing by number of live births और by the sum of live births and the fetal deaths in the given year. जन्म देते समय अगर जो है महिलाओं की मृत्यु होती है तो उसको काउंट किया जाता है और उसको मातृ मृत्यु दर कहा जाता है, ठीक है। इसको कैसे एक्सप्रेस किया जाता है कि लाइव बर्थ यानी कि एक हज़ार का लाइव बर्थ हुए हैं, ठीक है, उसमें से जन्म देते समय कितनी महिलाओं की मृत्यु हुई है उसको ऐसे दर्शाते हैं। कई बार आंकड़े आते हैं कि मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट में कमी किस राज्य ने की है, जितना नंबर ही कम होगा उतना ही अच्छा माना जाता है। बजटरी डेफिसिट एक सिचुएशन होती है जिसमें गवर्नमेंट के इनकम और टैक्स रिसिप्ट जो हैं वो एक्सपेंडिचर को कवर नहीं कर पाते हैं, इसको बजटरी डेफिसिट बोलते हैं। ब्रंटलैंड कमीशन जो है, कमीशन स्टैब्लिश की गई थी यूएनओ के द्वारा उन्नीस सौ तिरासी में वर्ल्ड इन्वायरमेंट प्रॉब्लम्स को स्टडी करने के लिए और कैसे हम जो है इन इन प्रॉब्लम्स को डील कर सकते हैं इस पर अपने सुझाव देने के लिए। तो उन्नीस सौ तिरासी में सेटअप किया गया था, इन्होंने अपनी रिपोर्ट कब सबमिट की थी? उन्नीस सौ सत्तासी में, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट टर्म, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट टर्म यूपीपीसीएस के सिलेबस का एक इंपॉर्टेंट भाग है, ये टर्म यहीं से आया था ब्रंटलैंड कमीशन से, इसी कमीशन की रिपोर्ट में टर्म दिया गया था सबसे पहले, ध्यान रखिएगा। अनएम्प्लॉयमेंट ऐसी स्थिति होती है जब लोग काम करना चाहते हैं, उनके पास स्किल भी होती है लेकिन अवेलेबिलिटी नहीं होती वर्क की, उसी को कहते हैं अनएम्प्लॉयमेंट। बैलेंस ऑफ पेमेंट की बात कर लें तो स्टैटिस्टिकल स्टेटमेंट होता है ये summarising all the external transactions, receipts and payments on current year and capital account in which the country is involve over a period of time, ठीक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या शो करता है? टोटल एसेट्स और ऑब्लिगेशंस या liabilities over the period of time, उसी को बोलते हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट। अब लैंड रेवेन्यू या लैंड या फिर रेवेन्यू सेटलमेंट, तो कई सारी व्यवस्थाएं जो मेडिवल पीरियड से चलती हुई आ रही हैं, जैसे आप देखेंगे इक्तादारी सिस्टम हो गई, मनसबदारी हो गई, फिर रैयतवाड़ी, फिर इजरादारी, महालवाड़ी, इन सभी को हमको स्टडी करना है, ठीक है। जैसे जैसे मॉड्यूल आगे बढ़ेंगे हम सबको स्टडी करेंगे। हिस्ट्री के मॉड्यूल में हम सारी मेडिवल पीरियड की व्यवस्थाएं स्टडी कर लेंगे, मॉडर्न हिस्ट्री में हम रैयतवाड़ी, महालवाड़ी और इजरादारी, इन सभी को स्टडी करेंगे। इनमें फीचर्स क्या क्या मेनली होते थे ये हम आपको बताएंगे। फिलहाल यहाँ पे थोड़ा सा दिया हुआ है रैयतवाड़ी सिस्टम के बारे में। तो रैयत का मतलब होता है पीजेंट यानी कृषक, ठीक है। महाल का मतलब होता है रेवेन्यू विलेज और जमींदार का मतलब होता है जो प्रोप्राइटरी लैंड होल्डर होता है, ठीक। अब अलग अलग व्यवस्थाओं में कौन रेवेन्यू कलेक्ट करने का काम करता था और राइट्स, ओनरशिप राइट्स किसके पास होते थे, हम आगे आपको बताएंगे। प्रोविडेंट फंड ये सेविंग फंड होता है in which employer and employee contribute regularly in the interest of the employee, यानी कि एम्प्लॉय के हित में जब एम्प्लॉय खुद और उसका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करते हैं तो उसको प्रोविडेंट फंड कहा जाता है। और ये प्रोविडेंट फंड एम्प्लॉय को कब मिलता है? जब वो रिजाइन कर देता है काम से या फिर रिटायर हो जाता है। जनरल हिंदी की बात कर लें तो यहाँ पर हम कुछ विलोम शब्दों से शुरुआत करेंगे। उत्तम का, का विलोम हो जाएगा अधम, उत्तम का मतलब अच्छा, अधम का मतलब नीच। आदिष्ट का मतलब हो जाता है जो सम्मत है, जो विधि सम्मत है, ठीक है, जिसका कह सकते हैं कि जिसका जिसकी आज्ञा दी गई हो वो आदिष्ट है, और निषिद्ध मतलब जिसकी आज्ञा ना दी गई हो, जिसका निषेध किया गया हो, जिसको करने के लिए मना किया गया हो, उसको निषिद्ध बोलेंगे। इसके बाद उपाय का हो जाएगा निरुपाय, ईश का हो जाएगा अनीश, उधम का हो जाएगा यहाँ पे विनत, ठीक है।
उधम का यहाँ पे विनत लिखा है, विनीत भी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अभिज्ञ का अनभिज्ञ हो जाएगा और तांडव का लास्य हो जाएगा। तांडव लास्य में कई लोगों ने पूछा था, तांडव वो नृत्य है जो शिव करते हैं, ठीक है। इसमें भाव होता है कई बार क्रोध का, ओज का। लास्य वो होता है जिसमें भाव जो है शांत होता है, भाव जो प्रेम का होता है, ठीक है। तो लास्य जो नृत्य है वो स्त्रियां करती हैं, पार्वती जी ने किया था तांडव, शिव करते हैं, जो पुरुष करते हैं नृत्य उसको तांडव कहते हैं। चिन्मय का विलोम क्या हो जाएगा? जड़ हो जाएगा, ठीक है। दुर्दांत का हो जाएगा शांत। दुर्दांत का मतलब क्या हो जाएगा? जिसका दमन करना कठिन हो। पूर्ववत का मतलब हो जाएगा पहले जैसा और नूतनवत का मतलब हो जाएगा नए जैसा। नूतन का मतलब ही होता है नया। उसके बाद आवर्तक का हो जाएगा व्यवहार, व्यावर्तक या अनावर्तक, ठीक है। आवर्तक का अनावर्तक भी सही है और व्या, व्यावर्तक भी सही है। आवर्तक का अर्थ क्या होता है? आवर्तक का मतलब होता है बार बार चक्कर लगाने वाला, बार बार लौट कराने वाला। और अनावर्तक का मतलब होता है कि जो बार बार ना लौटता हो, ठीक है। और रिपु का मतलब हो जाता है दुश्मन, शत्रु, और सुहृद का मतलब हो जाता है जो आपका मित्र हो, ठीक है, जिससे आपको मन मिलता हो। अटल का मतलब है जिस जो, जो है अटल रहता है, जो रिजिड होता है, ठीक है, जो अडिग होता है, जो मतलब जिस, जिसको अपने पे विश्वास होता है, ये सब अटल होता है। मतलब अटल का जो अर्थ लिया जाता है वो इन्हीं संदर्भों में लिया जाता है। जो अडिग रहता है, जिसको अपने पर विश्वास होता है, जो दृढ़ होता है, और उसका विलोम हो जाता है ढुलमुल। अर्जन का हो जाता है वर्जन, और अगर वर्जन ना भी दिया हो तो आपके एग्जाम में अगर व्ययन दिया हो तो इसको भी सही मान लेंगे, ठीक है। अर्जन का मतलब होता है कमाना और व्ययन का मतलब हो जाएगा खर्च करना, ठीक। तो ये दोनों ही हो जाएंगे। अरुचि का विलोम हो जाएगा सुरुचि, ईशत का हो जाएगा अलम, प्रसारण का हो जाएगा संकोचन या संकुचन, जो भी आपके एग्जाम में दिया हो। औपन्यासिक का हो जाएगा अनौपन्यासिक। औपन्यासिक का मतलब आप समझ रहे हैं उपन, उपन्यास संबंधी, उपन्यास से संबंधित का हो जाएगा औपन्यासिक। दाता का हो जाएगा सोम, दाता का मतलब जो दान करता है, सोम मतलब जो कंजूस होता है। अभिज्ञ का अज्ञ हो जाएगा, अभिज्ञ का जो है अन, आ, जो है अनभिज्ञ भी हो जाता है और अज्ञ भी हो जाता है, ठीक है। दो जो भी ऑप्शन में दिया उसके हिसाब से आप करिएगा। विनीत का हो जाएगा धृष्ट या फिर उद्धत। घरेलू का हो जाएगा बनैला, घरेलू मतलब जो आपके घर में रहता है, बनैला मतलब जो जंगली होता है। भोंडा भद्दा कुरूप उसके लिए जो हो जाएगा सुंदर। आत्मा का अनात्मा हो जाएगा या परमात्मा भी हो सकता है, जो भी ऑप्शन में दिया हो। उत्तेजित का हो जाएगा शमित, उत्तेजित यानी कि जो जल रहा हो, और शमित यानी कि जो बुझ गया हो। संवेदनशील का हो जाएगा संवेदनहीन या असंवेदनशील। अन्विति का हो जाएगा अनन्विति। अन्विति का कुछ लोग पूछते हैं मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है मेल, ठीक है, मेल एक रूपता, और अनन्विति का मतलब होता है अगर मेल ना हो, एकता का भाव हो तो। अशन का हो जाएगा अनशन। संकोचन, आकुंचन, संकुचन का हो जाएगा प्रसारण, और आगम का हो जाएगा लोप। ईद का मुहर्रम, ईद से आप जो संदर्भ लगा सकते हैं खुशियों का माहौल, मुहर्रम में मतलब मातम का माहौल। ग्राम्य का हो जाएगा शिष्ट, ठीक है, गांव, गांव का मतलब ग्राम्य का शिष्ट कई जगह लिखा मिलेगा बुक्स में, लेकिन ग्राम का अगर उस संदर्भ में पूछे ज्योग्राफिकल सेंस में तो ग्राम्य का हो जाएगा नागर, ठीक। ईशत का हो जाएगा अलम, रथी का विरथी हो जाएगा, क्षुद्र का महत्व हो जाएगा, क्षुद्र यानी कि छोटा, अदना, और महत यानी कि विशाल, महत्वपूर्ण भी, ठीक है, क्षुद्र यानी कि जो कम महत्वपूर्ण हो। ताना का हो जाएगा भरनी।
भूलोक का हो जाएगा द्विलोक, संड का हो जाएगा मर्द, शंड यानी कि नामर्द, मग्न का हो जाएगा अमग्न या अलीन, निज का हो जाएगा पर, निज यानी अपना, पर यानी कि दूसरे का, अर्जुन का वयन मैंने बताया आपको हो जाएगा, आविर्भाव का हो जाएगा अवसान या तिरोभाव, ठीक। सर्वांग का हो जाएगा विकलांग, ठीक है, और यादृश का अन्यादृश हो जाएगा, अवेक्षा का अनवेक्षा हो जाएगा, आदि का अंत, ऐषणा का अनैषणा, भंजक का योजक और आविर्भूत का तिरोभूत हो जाएगा, टोटा का हो जाएगा नफा, टोटा यानी कि घाटा, नफा यानी कि फायदा, जर्जर का हो जाएगा दृढ़, ईहा का हो जाएगा अनीहा, ईहा मतलब इच्छा, इच्छा का पर्यायवाची है ईहा, पुष्ट का हो जाएगा क्रश या क्षीण, पुष्ट यानी कि जो है मोटा ताजा, क्रश यानी कि दुबला पतला, वैभव का हो जाएगा पराभव, वैभव यानी कि सुख संपत्ति, और पराभव यानी कि हम लोग कह सकते हैं अभाव में जीना, ठीक है, धन की कमी, अभाव, विपन्नता। सवर्ण का हो जाएगा अवर्ण, गर्जन का यहाँ पर हो जाएगा वर्जन, आदत का प्रदत्त, आकलन का विकलन, अच्छाई का बुराई, अतुल का तुल्य, अक्षत का विक्षत, अंगीकरण का अन अंगीकरण, अंगीकरण का मतलब क्या होता है? अपने ऊपर लागू करना, ठीक, जैसे हमने संविधान का अंगीकरण किस डेट को किया था बताइए कमेंट करके। अंतर्द्वंद का बहिर्द्वंद, अंतर अंतर्द्वंद मतलब जो द्वंद हमारे अंदर चल रहा है, बहिर्द्वंद यानी कि जो बाहर है, अ, अंदर का बाहर, अकेला का दुकेला, आंत का अंत का आदि, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, ठीक है, अतिवृष्टि का जो है अल्पवृष्टि नहीं लगाइएगा, ठीक है, अनावृष्टि लगाइएगा, ये कई बार जो है एग्जाम में आ चुका है। अग्रज का अनुज हो जाएगा, अमृत का विष हो जाएगा, अपेक्षित का अनपेक्षित हो जाएगा, अमीर का गरीब, अनुकूल का प्रतिकूल, अवलंब का निरालंब, अथ का हो जाएगा इति, अल्पज्ञ का हो जाएगा बहुज्ञ, अनुमत का हो जाएगा अननुमत, सामीप्य यानी कि पास में होने की होने का भाव, पार्थक यानी अलग होने का भाव, यौम का मतलब हो जाएगा आपका दिन, यामा का मतलब हो जाएगा रात, अर्श का विलोम हो जाएगा फर्श, ठीक है, अर्श यानी कि जो ऊपर की स्थिति, फर्श यानी कि जो नीचे की स्थिति, निगेटिव पॉजिटिव के सेंस में लिया जाता है। अर्श का मतलब हमेशा अच्छा होता है, जैसे कई बार मुहावरा आता है अर्श से फर्श तक, तो अर्श यानी कि एक बड़े सिंहासन से लेकर फर्श यानी कि ज़मीन तक। आँख का नीक ही कई बार लोग कंफ्यूज होते हैं क्या मतलब है इसका। नीक का मतलब होता है आ, अगर किसी व्यक्ति की आंखें निकाल ली जाए और उसमें जो खोखला भाग बचेगा उसी को नीख बोलते हैं, ठीक है, इसी वजह से आंख का ये विलोम लिया गया है। ग्रहित का हो जाएगा त्यक्त, ग्रहित यानी जो आपने ग्रहण किया हो, त्यक्त यानी कि जिसको त्याग दिया हो। यौम का यामी हो जाएगा, जो यामा और यामी एक दूसरे के पर्यायवाची हैं, ठीक है, तो कोई भी आ सकता है एक, ठीक। का पुरुष यानी कायर, इसका हो जाएगा पुरुषार्थी। उसके बाद परिग्रहित का हो जाएगा परित्यक्त, द्वितीय का हो जाएगा अंधकार, प्रच्छन्न का प्रतिपन्न, ठीक है, प्रच्छन्न यानी कि छिपा हुआ, प्रतिपन्न यानी कि प्रकट, उद्धत का हो जाएगा विनीत, समाज का हो जाएगा व्यक्ति, निषिद्ध का हो जाएगा आदिष्ट, धवल का मलिन, धवल यानी कि उजला, मलिन यानी कि मुरझाया हुआ, अलहदा का हो जाएगा जुड़ा, अलहदा यानी अलग, अगला का पिछला, अज्ञ का विज्ञ या प्राज्ञ, अंधकार का प्रकाश, अंतरंग का बहिरंग, अंतर्मुखी का बहिर्मुखी, अकंटक का अकंटकित, अक्षत का विक्षत, अकर्मक का सकर्मक, अगला का पिछला, अतिक्रमण का अनतिक्रमण, अग्रगामी का पश्चिगामी, अमर का मर्त्य, अमर यानी जो मरता ना हो, मर्त यानी जो मर सकता हो, अर्वाचीन का प्राचीन, अनभिज्ञ का भिज्ञ, अनुराग का विराग, अक्षर का अक्षर, अल्प का हो जाएगा अधिक, अर्थ का हो जाएगा अनर्थ, अनुभूत का अननुभूत हो जाएगा, Then इसमें लास्ट पर आ जाएँगे सानुक का निर्नुग, दोष मोचन का अभिशप्ति, अंतिक का दुरांतिक, आप्त का अनाप्त, उद्धत का अनुद्धत या विनीत, अतिथि का हो जाएगा अतिथेय, और झीना का गाढ़ा, योम का याम्या। अब याम्या जो है, याम, यामी जो है और यामा सभी पर्यायवाची हैं रा, रात के, इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा आप, ठीक है। ये तीनों जो है याम्या, यामी और यामा, ये पर्यायवाची हैं रात के ही। साहचर्य क्या हो जाएगा, अलगाव, पुष्ट का हो जाएगा क्षीण, प्रसूति का निवृत्ति, ठीक है। और प्रसूति का निवृत्ति लोग सोचते हैं क्यों होगा, प्रसूति से जन्म होता है, निवृत्ति से कोई जो है संसार को छोड़ के चला जाता है। सत्याग्रह का दुराग्रह हो जाएगा, अर्पित का ग्रहित हो जाएगा, ऊर्ध्व का अधो हो जाएगा, ऊर्ध्व यानी कि ऊपर, अधो यानी कि नीचे, स्वजाति का विजाति हो जाएगा, हस्ती का नेस्ती हो जाएगा, अति का न्यून हो जाएगा, अगाड़ी का पिछाड़ी, अंगीकार का अनंगीकार, अंधेरा का उजाला, अंतिम का अनंतिम या आरंभिक, अकर्मक का सकर्मक, अक्षम का सक्षम, और अखंडनीय का हो जाएगा खंडनीय, अटल का डामाडोल या ढुलमुल, अग्र का पश्च, अग्र यानी आगे, पश्च यानी कि पीछे, अपेक्षा का उपेक्षा, अपकार का उपकार, सजल का निर्जल, अधूरा का पूरा, असली का नकली और अल्पसंख्यक का बहुसंख्यक, अनुयायी का विरोधी और अनुभवी का अनुभवहीन। फाइनली इस मॉड्यूल में करंट अफेयर का सेक्शन देखेंगे। एग्रीमेंट यहाँ पर हुआ था भारत और नेपाल के बीच महाकाली रिवर पर एक ब्रिज बनाने के लिए, जो कि धरचूला में बन रहा है, धरचूला इंडिया वाले एरिया में और धरचूला नेपाल वाले एरिया में। ये जनवरी 2022 में एग्रीमेंट हुआ था। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन और ग्रीन सेल मोबिलिटी के बीच समझौता हुआ था कि कुछ इलेक्ट्रिक बसेस चलाई जाएंगी उत्तर प्रदेश के इन सिटीज़ में, जैसे कि Agra, Meerut, Aligarh, Bareilly, Ghaziabad, Mathura. World food programme और अक्षय पात्र फाउंडेशन के बीच यहाँ पे समझौता हुआ है। अक्षय अक्षय पात्र फाउंडेशन एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जो कि प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण स्कीम को लागू करने में हेल्प करेगा, जो कि पहले मिड डे मील के नाम से यही स्कीम जानी जाती थी। इसमें वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का सहयोग लेगा अक्षय पात्र फाउंडेशन। इसरो ने ओप्पो के साथ समझौता किया है नाविक मैसेजिंग सर्विस को प्रमोट करने के लिए। ओप्पो इसरो की नाविक मैसेजिंग सर्विसेज को प्रमोट करेगा। जियो प्लेटफॉर्म्स और यूनिवर्सिटी ऑफ उलू के बीच समझौता हुआ था सिक्स जी टेक्नोलॉजी के स्टैंडर्डाइजेशन और रिसर्च पर काम करने के लिए। अपॉइंटमेंट हम लोग देखेंगे जनवरी मंथ में कैप्टन एमी बॉर्नश्मिट्स जो है ये फर्स्ट वुमेन बनी थी जिसको US nuclear carrier USS Abraham Lincoln की कमांड दी गई थी, ठीक। पियर ओलिवर गॉरिनिशस ये नेक्स्ट चीफ इकोनॉमिस्ट बनी थी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की गीता गोपीनाथ के बाद। चाइना की सीनियर डिप्लोमेट जांग मिंग ये न्यू सेक्रेटरी जनरल अभी बने हैं ये एससीओ के, ठीक है। एससीओ की चेयर इस समय किसके पास है आप कमेंट करके बताएंगे। अब्दुल्ला हमडोक ये प्राइम मिनिस्टर बने थे सूडान, मतलब प्राइम मिनिस्टर ये सूडान के थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया था। डॉक्टर अनुपम रे ये सीनियर ऑफिसर थे इंडियन फॉरेन सर्विसेज में, इस इनको जो है नेक्स्ट एम्बेसडर या परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया था इंडिया का United Nations Conference on Disarmament में, जो कि जिनेवा में है। Eminent rocket scientist doctor S Somanath ISRO के चेयरपर्सन और नए स्पेस सेक्रेटरी बने हैं, ठीक है। और ये केरल से चौथे व्यक्ति हैं जिन्हें इसरो जिन्हें इसरो का चेयरपर्सन बनाया गया है। ये अपॉइंटमेंट पूछा भी गया था अभी आर ओ मेंस पेपर में। उर्जित पटेल ये वाइस प्रेसिडेंट बने थे एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के। विजय पॉल शर्मा ये चेयरपर्सन बने थे Commission of Agricultural Cost and Prices यानी सी ए सी पी के।
जो न्यूनतम समर्थन मूल्य रिकमेंड करती है सरकार को, वही ये आपकी agriculture commission for agriculture cost and prices ही होती है। टी एस तिरुमूर्ति ये चेयरपर्सन बने थे counter terrorism committee of the United Nation Security Council, यानी यूएनएससी काउंटर टेररिज्म कमेटी के चेयरपर्सन बने थे। रॉबर्ट मेट्सोला ये प्रेसिडेंट बने थे parliament of European Union. Haitham Al Ghais ये नए सेक्रेटरी जनरल बने थे ओपेक के, जिसका हेडक्वार्टर जो है कहाँ पे है? वियना में है, ऑस्ट्रिया में ओपेक का हेडक्वार्टर। आयशा मलिक ये फ़र्स्ट वुमेन जज थी पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की। दुर्गा शंकर मिश्र ये नए चीफ सेक्रेटरी बने थे उत्तर प्रदेश के। इन्होंने आर के तिवारी का स्थान ग्रहण किया। International association of working women award Bollywood actress Sushmita Sen को दिया गया था वॉशिंगटन डीसी में साउथ एशियन फ़िल्म फेस्टिवल में उनकी टीवी सीरीज़ आर्या टू के लिए। आर्या वन और आर्या टू में अहम भूमिका निभाई थी सुष्मिता सेन ने। Guinness world record and first world record of 2022 ये जेसी चौधरी को मिला था, ये न्यूमरोलॉजिस्ट हैं। Twelfth Bharat Ratna doctor Ambedkar award ये गवर्नमेंट ऑफ़ महाराष्ट्र के द्वारा दिया जाता है। बजरंगी भाईजान में जो लड़की का किरदार निभाया था, छोटी बच्ची का, हर्षाली मल्होत्रा उन्हें मिला है। Global women's health tech award ये वर्ल्ड बैंक ग्रुप और कंज्यूमर टेक्नोलॉजी एसोसिएशन के द्वारा Niramai health analytics private limited जो स्टार्टअप है उसे मिला है। सुभाष मुखर्जी अवार्ड ये डॉक्टर सतीश अडिगा को मिला है, ये आईसीएमआर द्वारा दिया जाता है। जेनेसिस प्राइज और जेविश नोबेल प्राइज ये global pharmaceutical giant Pfizer INC के चेयरपर्सन और चीफ एग्जीक्यूटिव अल्बर्ट बॉर्ला को मिला था, ठीक है, Jewish Nobel prize. National breed conservation award ये ऑल इंडिया को कोऑर्डिनेटेड रिसर्च प्रोजेक्ट को मिला था किसके द्वारा? आईकार के national bureau of animal genetics resources के द्वारा। असम वैभव अवार्ड ये असम गवर्नमेंट के द्वारा इंडस्ट्रियलिस्ट रतन टाटा को दिया गया था। India first United Nations development programme youth climate champion award ये यूट्यूबर प्राजक्ता कोहली को मिला था, ठीक है। अरुणाचल रत्न पुरस्कार ये डॉक्टर ए के राजा को मिला था अरुणाचल प्रदेश सरकार की तरफ़ से। चीफ ऑफ़ आर्मी स्टाफ का कमेंडेशन ये विराट दार्मी और हीना ये सारे जो हैं डॉग्स हैं, इन्हें मिला था recognition. Person of the year award PETA के द्वारा आलिया भट्ट को मिला था इस साल। Skoch award in silver category ये फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरीज को मिला था, वहाँ के जो डायरेक्टर हैं दीपा वर्मा उन्हें दिया गया था। स्कॉच लिटरेरी अवार्ड जो है ये rising to the China challenge इस बुक को दिया गया था, ठीक है। Skoch award 2021 to Assam mission ये प्रोजेक्ट परवरिश जो चलता है वहाँ पे काछड़ डिस्ट्रिक्ट में असम में, उस प्रोजेक्ट को ये अवार्ड दिया गया था स्कोच अवार्ड। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, इस ये दो कैटेगरीज में मिलता है, ठीक है। ये Gujarat institute of disaster management को मिला था संस्थान की कैटेगरी में, और श्री विनोद शर्मा को मिला था जो कि Sikkim state disaster management authority के चेयरपर्सन है, उन्हें इंडिविजुअल के तौर पर ये मिला था सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार।
मिसेस वर्ल्ड ये शाइलिन फोर्ड रही थी यूएस से। नेताजी अवार्ड 2022 ये नेताजी रिसर्च ब्यूरो के द्वारा दिया जाता है जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो कि अब नहीं रहे शिंजो आबे, उन्हें दिया गया था। परम विशिष्ट सेवा मेडल ये नीरज चोपड़ा को मिला था रामनाथ कोविंद जी के द्वारा, एसीएफ पेपर में पूछा भी गया था। जर्नलिस्ट ऑफ द ईयर 2020 ये फोटो जर्नलिस्ट दानिश सिद्दीकी को पोस्टयूमसली दिया गया है मुंबई प्रेस क्लब के द्वारा। साहित्य अकेडमी अवार्ड ये साहित्य अकेडमी द्वारा ये अनाउंस किया गया था। इसमें वैसे तो कई सारी लैंग्वेज कैटेगरीज होती हैं, लेकिन नमिता गोखले को इंग्लिश के लिए मिला था। थिंग्स टू लीव बिहाइंड के लिए दया प्रकाश सिन्हा को, सम्राट अशोक ड्रामा के लिए, और बिंदेश्वरी प्रसाद मिश्र को जो है उनकी पोइट्री सृजती शंखनादम किल्ले इसके लिए, ठीक है, उर्दू के लिए बाद में अनाउंस किया जाना था अवार्ड। स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार ये जो है सुभाष सरकार ने प्रदान किया था। स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार जो है department of school education literacy के द्वारा अनाउंस किया जाना था। फिल्म कंपटीशन अवार्ड की बात कर लें तो पी एस विनोद राज की जो फिल्म थी कुजंगल, ये आ, इंडिया की, इसको बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला था एशियन फिल्म कंपटीशन सेक्शन में twenty international film festival Dhaka में, ठीक। आईसीसी अवार्ड्स के बारे में देख लें अगर हम तो Rachael Heyhoe Flint trophy for ICC women's cricketer of the year Smriti Mandhana India से, Garry Sobers ICC men's cricketer of the year Shaheen Shah Afridi ये पाकिस्तान से, ICC men's test cricketer of the year Joe Root England से, टैमी ब्यूमोंट ये इंग्लैंड से, ICC women's T twenty cricketer of the year, ICC emerging men's cricketer of the year Janneman Malan, ICC men's T twenty cricketer of the year Mohammad Rizwan Pakistan से, ICC women's emerging cricketer of the year Fana Fatima Sana Pakistan से, ICC women's cricketer of the year Lizelle Lee और ICC men's ODI cricketer of the year Babar Azam Pakistan. National startup awards 2021 इसके विनर अगर हम देखें तो स्टेट वाइज कर्नाटक ने जो है सबसे ज़्यादा अवार्ड जीते थे, छियालीस में से चौदह जो स्टार्टअप्स जिन्होंने अवार्ड जीते थे वो कर्नाटक से थे, ठीक है। बस इतना ध्यान रख सकते हैं, इसमें मेनली ज़्यादा नहीं आपको याद करना है। नेशनल स्टार्टअप्स अवार्ड 2021 में सर्वाधिक पुरस्कार किस स्टेट के स्टार्टअप्स ने जीते थे? कर्नाटक ने, ध्यान रखिएगा। इंटरनेशनल क्राफ्ट अवार्ड जो ये वर्ल्ड क्राफ्ट काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा दिया गया था, इसमें craft person of the year Shahrbano Arabian जो कि ईरान से हैं और दलवाई कुलियप्पा जो कि इंडिया से हैं, इनको ज्वाइंटली मिला था। नेक्स्ट जनरेशन क्राफ्ट डिजाइनर्स में किलिंग जांग जो कि चाइना से उन्हें और मोबिन खत्री जो इंडिया से उन्हें मिला था, और अमित सचदेवा भारत से और मुबारक खत्री इंडिया से, इन्होंने मास्टर आर्टिसन की कैटेगरी में अवार्ड जीता था। गोल्डन ग्लोब अवार्ड की लिस्ट आ गई थी। बेस्ट फिल्म ड्रामा में the power of the dog और बेस्ट फिल्म रही थी म्यूजिकल और कॉमेडी कैटेगरी में West Side Story. Best actor drama में विल स्मिथ अपनी फिल्म किंग रिचर्ड के लिए, बेस्ट एक्ट्रेस ड्रामा में Nicole Kidman Being the Ricardos film के लिए, best director Jane Jane Campion director थी the power of the dog film के लिए, इनको बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला था। उसके बाद फीफा फुटबॉल अवार्ड्स में रॉबर्ट लेवेंडोस्की को जो कि बायर्न म्यूनिक से खेलते हैं पोलैंड से, उन्हें best FIFA men's player of the year, women's player of the year में अलेक्सिया पुटेलास को जो कि बार्सिलोना स्पेन से खेलती हैं। प्रधानमंत्री राष्ट्रीय अब बाल पुरस्कार में ये उत्तर प्रदेश से जिन बच्चों को मिला था उनको देख लेते हैं, ठीक है। पंद्रह बॉय चौदह गर्ल्स को उनतीस चिल्ड्रन को दिया गया था अलग अलग कैटेगरीज में। ये उत्तर प्रदेश से जिन बच्चों को मिला है, मुरादाबाद, अलीगढ़, आजमगढ़ से उनके नाम लिखे हुए हैं यहाँ पे। नेशनल वाटर अवार्ड बहुत जरूरी है, रो मेंस में पूछा गया, आगे भी पूछा जा सकता है। उत्तर प्रदेश को बेस्ट स्टेट का अवार्ड मिला है, सेकंड पर राजस्थान, फिर तमिलनाडु, ठीक। Muzaffarnagar best district north zone में, Balua Varanasi best village panchayat north zone में थर्ड पर, ठीक। Amity international school Noida best school third स्थान पर जॉइंट विनर, ठीक है, ये है यहाँ पर। बेस्ट एनजीओ में फर्स्ट प्राइज और कोस्टल सेलिनिटी प्रिवेंशन सेल जो कि अहमदाबाद में है। धर्मपाल सत्यपाल नोएडा ये थर्ड जॉइंट विनर रहे थे best industry for CSR activities में। फिर ये वन लाइनर करंट अफेयर है, इसको हम आपके लिए स्क्रॉल कर दे रहे हैं, आप यहाँ पे इसमें देख लीजिए किस तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आप टोटल स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। अगर इसके बारे में और डिटेल में आपको जानना है तो आप जनवरी मंथ का हमारा वीडियो देख सकते हैं, ठीक है, उसमें पूरा ये सब डिटेल में एक्सप्लेन करके भी बताया हुआ है। बाकी मैं इसको स्क्रॉल कर दे रहा हूँ, जो ज़रूरी फैक्ट है आप उसको नोट डाउन कर सकते हैं वन लाइन में से।